Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं क्लास सेवन के विज्ञान विषय की वर्कशीट नंबर फाइव। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। और आज की वर्कशीट है मृदा में पोषकों की पुनः पूर्ति। इसका अर्थ ये हुआ कि मिट्टी में पोषक तत्व को दोबारा कैसे डाला जा सकता है जिससे पौधे स्वस्थ हो जाएं और उनकी वृद्धि अच्छी हो। इस बात को आज हम लोग समझने वाले हैं। राधिका जब अपने निकट के फसल की खेत में भ्रमण कर रही थी, मतलब राधिका एक लड़की है और वो अपने घर के बगल के खेत में जहां फसल लगी हुई थी घूम रही थी, तब उसने देखा कि किसान खेतों में खाद फैला रहे हैं, मतलब कि खेतों में फसलों में खाद फेंक रहे हैं, दे रहे हैं। उसने बगीचे में भी माली को ऐसा ही करते हुए देखा जहां वे लॉन और गमलों में खाद का उपयोग कर रहे थे। वह सोच में पड़ गई कि वे ऐसा क्यों कर रहे हैं, मतलब कि इसमें खाद क्यों फैला रहे हैं, क्या हो सकता है। तो सबसे पहले हम लोग खाद और उर्वरक के बारे में देख लें कि ये होता क्या है। उर्वरक रासायनिक पदार्थ हैं जो पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं, मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। तो ये एनपीके भी कहलाता है। एक उर्वरक आता है एनपीके के नाम से और इसमें तीनों तत्व होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। कुछ अलग से यूरिया आता है, कुछ फिर अलग से पोटास आता है, फास्फेट भी अलग से आता है। तो इस तरह से अलग-अलग रासायनिक उर्वरक होते हैं। और एक होते हैं खाद। खाद जैविक पदार्थ होता है जो पौधों के अवशेष, जो पौधों के अवशेष और पशुओं के गोबर से प्राप्त होते हैं, जिनको कि हम लोग कंपोस्ट भी कहते हैं, जैविक खाद बोलते हैं, तथा पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। ये भी पौधों को सारे पोषक तत्व प्रदान करते हैं। तो दो तरह के पोषक तत्व हो गए, एक उर्वरक हो गया और एक खाद हो गया। ये दोनों सप्लीमेंट है जो कि पौधों को अच्छी वृद्धि और स्वस्थ विकास के लिए दिया जाता है। अब देखिए यहाँ दिया हुआ है कि पौधे पादप अपनी वृद्धि और अच्छे स्वस्थ विकास के लिए मृदा मतलब मिट्टी से खनिज पोषक तत्वों को अवशोषित करते हैं। मतलब कि मिट्टी से इनके पौधों के जो जड़ होते हैं, ये जड़ें मिट्टी से खनिज पोषक तत्वों को अवशोषित करके पौधों के ऊपर भेजती हैं। अतः मृदा में इनकी मात्रा लगातार कम होती जाती है। मिट्टी में पोषक तत्वों और उर्वरक की मात्रा कम होती जाती है। उर्वरक एवं खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम जैसे पादप पोषक होते हैं। मृदा को इन पोषक तत्वों से समृद्ध करने के लिए भूमि में उर्वरक तथा खाद मिलाने की आवश्यकता होती है। तो चूंकि पौधों के जड़ मिट्टी से पोषक तत्वों को अवशोषित कर लेते हैं और मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, इसलिए नेक्स्ट जो फसल लगाया जाता है उस फसल में इन पोषक तत्वों की कमी ना हो, इसलिए अलग से पोषक तत्वों को मृदा में डालने की परंपरा है, डाला जाता है। तो कुछ उर्वरक डाला जाता है, कुछ खाद भी डाला जाता है।
पौधों को सभी प्रकार, सभी पादप पोषकों में से नाइट्रोजन की अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। मतलब कि जितने भी पोषक तत्व होते हैं उन सारे पोषक तत्वों में नाइट्रोजन की आवश्यकता पौधों को बहुत ज़्यादा होती है। यद्यपि वायु में नाइट्रोजन गैस प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होती है, हवा में नाइट्रोजन गैस अठहत्तर प्रतिशत होती है, आपने पढ़ा भी होगा, लेकिन पादप इसे सीधे उपयोग नहीं कर सकते हैं। पौधे सीधे वायुमंडल से ऑक्सीजन नहीं ले सकते हैं। पौधे नाइट्रोजन को विलेय रूप में, मतलब घुले हुए रूप में अवशोषित कर सकते हैं। तो ये घुला हुआ रूप कहाँ से मिलता है? राइजोबियम। राइजोबियम नामक जीवाणु, यह एक जीवाणु है, सूक्ष्मजीव है, जो चना, मटर, मूंग और अन्य फलीदार पादपों की जड़ों में रहते हैं, दलहनी पौधों के जड़ों में रहते हैं और वायुमंडलीय नाइट्रोजन ले सकते हैं और इसे विलेय पदार्थों में परिवर्तित कर पौधों की जड़ों में इसका स्थिरीकरण करते हैं, जिससे कि पौधे उन्हें नाइट्रोजनों का अवशोषण करके विकास करते हैं। अधिकतर दालें फलीदार पादपों से प्राप्त होती हैं। फलीदार मतलब फल वाले पौधे जो फल देते हैं। मटर आप देखते हैं फल देते हैं, मटर की फली होती है, चना की भी फली होती है, मूंग की भी फली होती है। तो फलीदार पौधे पौधों से ही दालें प्राप्त होती हैं और राइजोबियम अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकता है। फलीदार पौधे बैक्टीरिया को भोजन और आश्रय प्रदान करते हैं, मतलब कि उसमें बैक्टीरिया होते हैं तो ये फलीदार पौधों से भोजन ग्रहण करते हैं और फलीदार पौधों के लिए नाइट्रोजन बनाते हैं। तो यह इनके बीच सहजीवी संबंध हो जाता है, मतलब कि ये दोनों एक दूसरे से फायदा लेते हैं। तो सहजीवी संबंध क्या होता है इसको भी समझ लेते हैं। दो जीवों के मध्य संबंध जिनमें दोनों जीव आवास और पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं, सहजीवी कहलाते हैं। तो हमने समझ लिया। अब कुछ प्रश्न है कि उर्वरक और खाद के बीच एक अंतर लिखें। पादप के लिए आवश्यक तीन मुख्य पोषक तत्व कौन-कौन हैं, और प्रश्न तीन है कि सहजीवी संबंध से आप क्या समझते हैं, और प्रश्न चार है कि पादपों को उर्वरक एवं खाद की आवश्यकता क्यों होती है। तो चलिए अब इनके प्रश्नों के उत्तर करते हैं। यहाँ प्रश्न एक है कि उर्वरक और खाद के बीच एक अंतर लिखें, तो उसका उत्तर है कि उर्वरक रासायनिक पदार्थ है और दूसरा है कि खाद्य जैविक पदार्थ होते हैं, एक अंतर हो गया। और दूसरा प्रश्न है कि पादप के लिए आवश्यक तीन मुख्य पोषक तत्व क्या हैं। तो पादप के लिए आवश्यक तीन मुख्य पोषक तत्व नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम है। उसके बाद प्रश्न तीन है कि सहजीवी संबंध से आप क्या समझते हैं, तो इसका उत्तर है कि दो जीवों के मध्य संबंध जिसमें दोनों जीव आवास और पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं, सहजीवी संबंध कहलाता है। उसके बाद है प्रश्न चार की पादप को उर्वरक एवं खाद की आवश्यकता क्यों होती है, तो इसका उत्तर है कि पादपों को अपनी वृद्धि और अच्छे स्वस्थ विकास के लिए उर्वरक एवं खाद की आवश्यकता होती है। तो बच्चों ये थी आपकी आज की वर्कशीट और आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.